हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फिल्म love lesson के बारे में। ये कहानी है वर्ल्ड वॉर टू के समय की, जब पूरा यूरोप वॉर में बिजी था। वहीं स्वीडन में एक पंद्रह साल के लड़के को चालीस साल की एक टीचर से प्यार हो जाता है। मूवी की शुरुआत में हम Stig नाम के एक पंद्रह वर्षीय लड़के को देखते हैं। वहीं दो लड़कियां चुपके से Stig को देख रही होती हैं। इस लड़की का नाम लिस्बेट है, जो कि Stig के अपार्टमेंट में ही रहती है। वो Stig से प्यार करती है, पर यह बात कभी Stig को बता नहीं पाती है। अगले सीन में हम Viola नाम की टीचर को देखते हैं, जो कि अपने स्टूडेंट को पढ़ा रही है। वहीं सारे बच्चे उसी के बारे में बात करते रहते हैं, क्योंकि Viola बहुत सुंदर है और वो ये जान चुकी है कि सारे बच्चे उसी की बात कर रहे हैं। तब हम देखते हैं कि सारे बच्चे एक ही चिंगम को बारी बारी से चबा रहे हैं। तभी क्लासरूम में एक मक्खी उड़कर आती है, जिसे देख Stig उड़ती हुई मक्खी को मार देता है। क्लास खत्म होती है और Viola Stig को रोकती है और कहती है एक ही चिंगम को चबाना गलत बात है, और Stig ने जो मक्खी मारी थी उसे साफ़ करने को कहती है। Stig सफाई करता है, पर उसका ध्यान Viola पर ही होता है। Stig घर जाता है, जिससे उसे पता चलता है कि उसका बड़ा भाई घर वापस आ गया है। वो काफ़ी खुश हो जाता है। दरअसल उसका भाई नेवी में है और वर्ल्ड वॉर के चलते वो काफ़ी समय बाद घर आया है। Stig अपनी माँ से पूछता है कि भाई कहाँ है, तब वो बताती है कि तुम्हारा भाई बाहर गया है। Stig अपनी माँ को अपने भाई का लिखा हुआ लेटर पढ़ के सुनाता है, जिसमें लिखा है कि उसके भाई का सबमरीन में ट्रांसफ़र होने वाला है। फिर वो घर से निकलता है, तभी उसे लिस्बेट मिलती है। वो उससे बात करना चाहती थी, मगर वो वहाँ से चला जाता है। एक्चुअली लिस्बेट Stig को काफ़ी पसंद करती है। वो हमेशा Stig को चोरी से देखती रहती है। Stig part time cinema hall में स्नैक्स बेचता है, तभी उसका भाई उसे आकर सरप्राइज़ देता है और फिर वो कहता है कि मैं सबमरीन पे जाने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। अगले सीन में हम देखते हैं Stig क्लासरूम में बैठा Viola की डिक्शनरी पढ़ रहा होता है। Stig डिक्शनरी को वापस रखने जाता है, तब उसकी नज़र Viola के खूबसूरत पैरों पर पड़ती है और Viola उसे नोटिस कर लेती है। Stig पूरी तरह Viola के प्यार में पड़ चुका है और हम देखते हैं कि वो हर वक्त चोरी छुप के Viola को देखता रहता है। हम देखते हैं Viola क्लास में पढ़ा रही है और वो क्लास में पूछती है कि क्या कोई मेरे साथ चलेगा, मुझे कुछ ज़रूरी सामान लेने जाना है। Stig सबसे पहले हाथ खड़ा कर देता है, क्योंकि वो Viola के साथ जितना ज़्यादा हो सके टाइम बिताना चाहता है। Viola और Stig जब ऊपर जा रहे होते हैं तो अचानक से वे एक दूसरे के क्लोज़ आ जाते हैं और Stig उसे किस करने लगता है। Viola उसे कुछ नहीं कहती, लेकिन अचानक से थोड़ी देर में खुद को दूर कर लेती है, क्योंकि उसे याद आता है कि वो स्कूल में है। वो दोनों ऊपर वाले कमरे में जाते हैं और रोमांस करते हैं। स्कूल के बाद सब बच्चे एयरप्लेन को देखने जाते हैं, जहां पर Stig अपने दोस्त को झूठ कहता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं घर जा रहा हूं, और वो सीधे अपनी साइकिल से Viola के घर चला जाता है, जहां Viola उसे देखकर चौंक जाती है और उसे घर में बुलाती है। फिर वो दोनों किस करते हैं। Viola उसे कहती है कि ऐसे अचानक मेरे घर पे नहीं आना, मेरे हस्बैंड घर पे ही रहते हैं। ऐसे में एक दिन Stig Viola के घर पे होता है और अचानक से उसका हस्बैंड आ जाता है, लेकिन वो Stig को Viola का स्टूडेंट समझकर माफ़ कर देता है। आगे हम उन दोनों को इंटीमेट होते हुए देखते हैं और अब वो दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करने लगे थे, एक दूसरे से छुपकर मिलने लगे थे। एक रात Stig Viola को बहुत याद कर रहा है, वो सो भी नहीं पाता है। तब वो अचानक Viola के घर चला जाता है और वहाँ वो देखता है कि Viola का हस्बैंड घर पे है। तब Stig वापस अपने घर जाता है। एक दिन Viola का बर्थडे है और Stig फूल लेकर उसके घर चला जाता है, पर Viola घर पे नहीं होती और Stig की मुलाकात उसके हस्बैंड से हो जाती है। तब वो Stig को अपने काम के बारे में बताता है कि वो क्यों ज़्यादातर बाहर रहता है। आगे हम Viola और Stig को साथ में सोए हुए देखते हैं, क्योंकि अब Stig हर रात चुपके से वहीं सोने लगता है। एक दिन सुबह सुबह Stig उठकर किचन में जाता है, जहाँ Viola का हस्बैंड होता है और वो Stig को देख लेता है, पर वो Stig से कुछ नहीं कहता क्योंकि उसे Viola और Stig के अफेयर के बारे में पहले से पता होता है। फिर वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं और वो Stig के साथ खेलने भी जाता है। यहाँ हम लिस्बेट को देखते हैं जो तैयार हो रही होती है और अपने बेड को ठीक कर रही होती है। Stig के घर के बाहर डिनर पार्टी चल रही है। तब लिस्बेट Stig को अपने साथ लेकर जाती है और अपने घर का दरवाज़ा लॉक कर लेती है और Stig को आंखें बंद करने को कहती है। जब Stig आंखें बंद कर लेता है तो वो अपने कपड़े उतार देती है। जब Stig आंखें खोलता है तो वो लिस्बेट को बिना कपड़ों में देखकर चौंक जाता है। लिस्बेट कहती है, मेरे पास प्रोटेक्शन भी है। Stig के कुछ न कहने पर वो नाराज़ होकर कपड़े वापस पहन लेती है और वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में Stig और Viola साथ में हैं। Stig Viola से कहता है कि तुम अपने हस्बैंड से डाइवोर्स क्यों नहीं ले लेती। Viola कहती है, मैं उसके साथ रहकर जो चाहूँ वो कर सकती हूँ, इसलिए। शाम का वक्त है, Viola का हस्बैंड और Stig साथ बैठे हैं और बहुत सारी बातें करते हैं, जहां वो ओवर ड्रिंक करने की वजह से सो जाता है। उसके बाद वहां Viola आती है और Stig को अपने कमरे में बुलाती है, पर Stig उसके पास न जाकर अपने घर चला जाता है, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं Viola के हस्बैंड के लिए बुरा फील होता है। Stig सोचता है कि Viola का हस्बैंड Viola के साथ कितने अच्छे तरीके से पेश आता है, पर वो Viola के साथ अफेयर करके उसे धोखा दे रहा है। अगले दिन जब वो स्कूल में होता है तब Viola उसे लिखकर बताती है कि वो शाम को उससे मिलने आएगी, पर Stig वॉशरूम का बहाना बनाकर वहाँ से चला जाता है। वो वॉशरूम में जाकर एक बॉक्स में छुप जाता है। फिर वहाँ सारी लड़कियाँ आती हैं जिनमें लिस्बेट भी होती है। वो उसे चुपके से देखता रहता है और जब सारी लड़कियाँ चली जाती हैं वो उसे एक चिट्ठी फेंक पास बुलाता है और लिस्बेट भी उस बॉक्स में चली जाती है। वहाँ वे दोनों इंटीमेट होते हैं। लिस्बेट पूछती है, तुमने ये सब कहाँ से सीखा? तब वो बताता है कि सिनेमा हॉल में मूवी देखी। वो दोनों साथ में काफ़ी टाइम बिताते हैं जिसमें लिस्बेट काफ़ी खुश होती है। फिर एक दिन एक ऑफिसर उसके घर आता है जो Stig को एक चिट्ठी देता है जिसमें लिखा होता है कि उसका भाई वॉर में शहीद हो गया। Stig ये जानकर काफ़ी टूट जाता है और ड्रिंक कर लेता है। वो बहुत रोता है।
Stig अपनी माँ के पास आता है, जिन्हें ये मालूम हो चुका है कि उनका बेटा नहीं रहा। वो बहुत दुखी हो जाती हैं और Stig उन्हें संभालने की कोशिश करता है। एक दिन Viola Stig से मिलने सिनेमा हॉल जाती है, जहाँ लिस्पेट भी उससे मिलने आती है, पर Stig उसे कहीं नहीं दिखता। तो वो Stig को ढूंढ रही है और वो देखती है कि Stig और Viola इंटीमेट हो रहे हैं। ये देखकर वो Stig से ब्रेकअप कर लेती है। अगले दिन Stig Viola से मिलने जाता है। Viola ने काफ़ी ड्रिंक कर रखी है। वो Stig से इंटीमेट होने के लिए कहती है। Stig उसे मना कर देता है। तब वो बॉटल तोड़कर Stig को डराते हुए कहती है कि कपड़े उतारो Stig. Stig के पास कोई रास्ता नहीं होता जिससे वो उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। अगले दिन जब वो स्कूल जाता है तो Viola उसे बताती है कि तुम अगले साल से मेरे क्लास में रहोगे। Stig के पूछने पर वो कहती है कि तुम फेल हो गए हो और मैंने प्रिंसिपल से भी बात कर ली है। दरअसल Viola ऐसा इसलिए करती है क्योंकि Stig उसके साथ सेक्स करने के लिए मना कर देता है। Stig जब क्लास में होता है तो Viola उसे अपने कपड़े ऊपर कर अपने पैर दिखाती है, जिससे वो गुस्सा हो जाता है। आगे हम उसे प्रिंसिपल ऑफिस में देखते हैं, जहां वो भी उससे फेल होने की बात करता है। Stig काफ़ी टूट चुका है। Viola सभी स्टूडेंट को अपना रिजल्ट दे रही होती है, तभी वहाँ Stig आता है और सबके सामने अपना पेनिस दिखाकर चला जाता है। फिर वो Viola की क्लास में जाता है और उसकी सारी बुक्स लेकर वहाँ से निकल जाता है। दरअसल Viola को बुक्स का काफ़ी शौक़ था, इसलिए वो उससे बदला लेने के लिए सारी बुक्स लेकर चला जाता है। दोस्तों, ये थी फिल्म love lesson की कहानी।